नमस्कार दोस्तो, क्या आप सेब के बारे में ये पाँच तथे जानते हैं? पहला तथे माना जाता है कि सेब की उत्पत्ती मद एशिया के देश कजाकिस्तान की जंगली पहाडियों में हुई थी और वहीं से सेब बाकी की दुनिया में पहुचा सिकंदर जब मद एशिया आया था तब उसने इस फल के बारे में जाना और उसी के जरिये सेब योरप समेथ बाकी संसार में लोग प्रे हुआ दूसरा तथे इंगलेंड के नौर सेर में रहने वाले लोग सेब को देपताव द्वारा दिया गया उपहार मानते हैं वहां की कुछ प्राचिन कबरों में इसे पाया गया है जो की एक प्रतीक के रूप में मिट्टी या पत्थर के बनाए गये थे तीसरा तथे संसार में लगबक 7500 किस्मों के सेब पाये जाते हैं इसका मतलब कि अगर आप एक दिन में एक किस्म के सेब खाए तो सभी किस्म के सेब खाने में आपको 20 साल लग जाएंगे चोथा तर्थे अगर आप किसी ताजे सेब को पानी में रखते हैं तो वह तैरने लगेगा इसका कारण ये है कि सेब में 86 परतीशत पानी होता है पांचवा तर्थे एक सेब का पेड चार से पांच साल की उम्र से फल देना शुरू करता है और वह 100 साल तक जिन्दा रहता है दोस्तो अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर किजिए और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब किजिए क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही Amazing Bit Facts की वीडियो लाता रहूँगा दन्यवाद